चले बढ़ते हैं अगे इस वक्त की बड़ी खबर लगातार हम आपको बता रहे हैं अयोध्या मद्यस्ता मामले में सुप्रीम कोट में आज सुनवाई होनी थी और मुस्लिम पक्ष के वकील राजीर धवन ने कोट में कहा है कि ये मद्यस्ता प्रक्रिया की आलोचना का वक्त नहीं है पतादे जिस तरह से ये पूरी सुनवाई आज चली उसके बाद में अब ये भी कहा गया है कि जिस तरह से ये पूरी रिपोर्ट की बात कही गई या वो कुछ दिनों में गुरुवार्तक रिपोर्ट देने की बात कही है पच्चेश जुलाई की तारिक फिक्स किये इस मामले की सुनवाई अलगे मुश्लिम पक्षकार हैं वो लगतार क्या रहे है कि मेडिशन होना चाहिए ये जिस पर आजी धवन अपना विरोध जाहिर किया उन्होंने का सुप्रीं कोड कि इस एप्लीकेशन का संग्या नहीं लेना चाहिए कोड ने कहा कि हमने मेडियेशन सैजस किया था हमने स्क्राइज कूद करें कोड कि मीडियेशन की क्या प्रोग्रस है कोड ने यह भी कहा सारी पार्टी को जिनको अपना ट्रांशलेशन दाखिल करना है क्या दलील दी गही हिन्यों पक्षकार पर देखिए हिंदू पक्षकारों का बहुत ही क्लियर स्टेंड रहा है कि इस मामले का हल मीडियेशन से नहीं निकल सकता है यह बात जब मानी सुप्रीम कोट ने मैटर मीडियेशन भीजी ती उससे पहले भी अमने सुप्रीम कोट के सामने रखी ती और आज भी जब मीडिये झामले की उड़े अग कीजिए